यूँ ही नहीं मिलता कोई मुकाम, उन्हें पाने के लिए चलना पड़ता है। इतना आसान नहीं होता कामयाबी का मिलना, उसके लिए किस्मत से भी लड़ना पड़ता है। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों, आज है 18 दिसंबर और स्टार्ट करते हैं आज के करेन्ट अफेयर्स। उससे पहले दोस्तों, यदि अभी तक आपने चैनल को Subscribe नहीं किया तो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें ताकि आपको डेली मॉर्निंग में करेन्ट अफेयर्स की वीडियोस मिलती रहे। इस वीडियो से आपको हेल्प मिलती हो तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक करके हमें मोटिवेट जरूर करें। इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दीजिए अपने सभी दोस्तों के साथ जो भी आपको फ्रेंड्स एग्जाम की तैयारी करें, ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। और दोस्तों एक एक क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है, इसलिए वीडियो को बहुत ध्यान से लास्ट तक जरूर देखा करें। चलिए तो फिर फटाफट स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, भारतीय नौसेना द्वारा हिंद महासागर क्षेत्र के लिए इंफॉर्मेशन फ्यूजन सेंटर कहाँ स्थापित किया गया? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है हरियाणा में। ठीक है, नौसेना हिंद महासागर क्षेत्र के लिए इंफॉर्मेशन फ्यूजन सेंटर का उद्घाटन करेगी। दोस्तों आपको बता दें कि इस केंद्र के माध्यम से हिंद महासागर में समुद्री डोमेन जागरूकता में सुधार के लिए क्षेत्रों में जो है वाइट शिपिंग या वाणिज्यिक शिपिंग पर जानकारी का आदान प्रदान किया जाएगा। देखिए दोस्तों, जो इंफॉर्मेशन फ्यूजन सेंटर है ये हरियाणा के गुरुग्राम में नौसेना के सूचना प्रबंधन और विश्लेषण केंद्र में स्थापित किया गया है। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। और दोस्तों यहाँ पे बात हो रही भारतीय नौसेना की, इंडियन नेवी की, तो आपको बता दें कि इंडियन नेवी के जो वर्तमान में चीफ ऑफ नेवल स्टाफ हैं वो हैं एडमिरल सुनील लांबा जी। और प्रतिवर्ष भारत में नौसेना दिवस कब मनाया जाता है? चार दिसंबर को। ठीक है, तो ये फैक्ट आपको याद रखना है। बात हरियाणा की हो तो हरियाणा की राजधानी क्या, कैपिटल क्या है? चंडीगढ़। वर्तमान में सीएम कौन है, मुख्यमंत्री कौन है? मनोहर लाल खट्टर। हरियाणा के गवर्नर कौन है? सत्यदेव नारायण आर्य। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। अभी हाल में दोस्तों एक रेलवे में क्वेश्चन पूछा गया था, सुल्तानपुर पक्षी अभ्यारण्य यानी सुल्तानपुर पक्षी सेंचुरी कहाँ स्थित है ये? तो ये हरियाणा में स्थित है। ये क्वेश्चन आपको याद रखना है, आपके आगामी एग्जाम से पूछा जा सकता है। दोस्तों बात करें मध्य प्रदेश की, तो मध्य प्रदेश में भी काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट अभी हाल ही में चर्चित रहा। विधानसभा चुनाव हुए हैं तो मध्य प्रदेश के जो नए मुख्यमंत्री बन गए वो बन गए कमलनाथ। इससे पहले थे शिवराज सिंह चौहान। ठीक है, मध्य प्रदेश में टोटल 230 विधानसभा सीटें हैं और मध्य प्रदेश के वर्तमान गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। तो ये फैक्ट आपको याद रखना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, भूपेश बघेल ने किस राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा छत्तीसगढ़, ऑप्शन सी। देखिए दोस्तों, भूपेश बघेल को छत्तीसगढ़ का नया मुख्यमंत्री नियुक्त किया गया और उन्होंने रायपुर में 17 दिसंबर को मुख्यमंत्री पद की शपथ ली। आपको बता दें जो भूपेश बघेल हैं छत्तीसगढ़ के तीसरे मुख्यमंत्री और राज्य में कांग्रेस के दूसरे मुख्यमंत्री होंगे। ठीक है, और छत्तीसगढ़ के गवर्नर कौन है? ये हैं आनंदीबेन पटेल, इनको अतिरिक्त प्रभार मिला है मध्य प्रदेश के अलावा। ठीक है, और देखिए दोस्तों छत्तीसगढ़ में टोटल 90 सीटें थी विधानसभा की, इसमें 68 अड़सठ सीटें मिली थी कांग्रेस पार्टी को और बीजेपी को मिली थी 15 सीटें। तो आपको ये भी याद रखना है, कई बार एग्जाम में पूछ लेता है सीट। ठीक है, तो भूपेश बघेल किस राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ग्रहण की? यह ग्रहण की छत्तीसगढ़। राजस्थान की बात करें, राजस्थान के नए मुख्यमंत्री बन गए हैं अशोक गहलोत। राजस्थान के डिप्टी सीएम बन गए हैं सचिन पायलट, ठीक है। और मिजोरम की बात करें तो मिजोरम के जो नए दोस्तों बन गए हैं मुख्यमंत्री, वो बन गए जोरमथंगा। और मिजोरम के गवर्नर कौन है? के राजशेखरन, ठीक है। तो अभी आपको पता ही होगा, काफ़ी चर्चित रहा है ये। हाल ही में पाँच विधानसभा, पाँच राज्यों में विधानसभा चुनाव हुए, मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ और मिजोरम और तेलंगाना। तो तेलंगाना के दूसरे बार, लगातार दूसरे बार मुख्यमंत्री कौन बन गए? के चंद्रशेखर राव, ठीक है। तो ये आपको पूरे सीएम अब मैंने आपको याद करा दिए, इसको आपको याद रखना है, आगामी एग्जाम से जरूर पूछा जाएगा, ठीक है दोस्तों। चलिए, और दोस्तों इस वीडियो से आपको हेल्प मिलती है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक जरूर किया करें दोस्तों, आपका प्यार सपोर्ट दिखना चाहिए। इस वीडियो में टारगेट है अठारह हज़ार लाइक्स का, फटाफट वीडियो लाइक कर दीजिए। अगला क्वेश्चन है, मिस यूनिवर्स दो अठारह का खिताब किसने जीता है? दोस्तों ये क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है, पक्का पूछा जाएगा आगामी एग्जाम से में। तो मिस यूनिवर्स दो अठारह खिताब जीत लिया दोस्तों कैट्रियोना ग्रे ने, यानी कि ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा। ये देखिए फिलीपींस की हैं ये कैट्रियोना ग्रे, इन्होंने सत्रह दिसंबर को बैंकॉक में संपन्न पेजेंट प्रतियोगिता में मिस यूनिवर्स दो अठारह इनको खिताब मिल गया है। आपको बता दें कि वह यह अंतर्राष्ट्रीय सौंदर्य पेजेंट जीतने वाली फिलीपींस की चौथी व्यक्ति हैं। दोस्तों वो इसमें बता दें फर्स्ट रनर अप जो थी दक्षिण अफ्रीका की टैमरीन ग्रीन और सेकेंड रनर अप थी वेनेजुएला की स्टीफानी ग्यूटीरेंज, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे बात हो रही मिस यूनिवर्स की, तो आपको मिस यूनिवर्स से रिलेटेड कुछ फैक्ट बता देते हैं जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। मिस यूनिवर्स, मिस यूनिवर्स संगठन द्वारा आयोजित किया जाने वाला एक वार्षिक अंतर्राष्ट्रीय सौंदर्य प्रतियोगिता है ये। देखिए दोस्तों, Miss World, Miss International, Miss Earth समेत ये दुनिया की चार बड़ी सौंदर्य प्रतियोगिताओं में से एक है। इसकी शुरुआत कब हुई थी इस प्रतियोगिता की? 1952 में हुई थी, ठीक है। 1952 में मिस यूनिवर्स की शुरुआत हुई थी। दोस्तों यहाँ पे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि भारत से जो है दो सुंदरियाँ जीत सकी हैं खिताब। 1994 में 18 साल की उम्र में सुष्मिता सेन, ठीक है, पहली बार किसने जीता था? उन्नीस सौ चौरानवे में सुष्मिता सेन। और वर्ष 2000 में, सन 2000 में 22 साल की उम्र में लारा दत्ता ने उपलब्धि हासिल की थी, ठीक है। और दोस्तों ये इस प्रतियोगिता की शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ बावन में अमेरिका में कैलिफोर्निया में पहली बार ये प्रतियोगिता आयोजित किया गया था, ठीक है। तो मिस यूनिवर्स दो अठारह खिताब किसने जीत लिया है? जीत लिया कैट्रियोना ग्रे ने। अभी हाल में दोस्तों मिस वर्ल्ड का खिताब भी आयोजित किया गया, तो मैंने आपको बताया था पिछले वीडियोज़ में, तो आपको पता ही होगा, नहीं पता तो मैं आपको याद दिला दूं। मैक्सिको की वेनेसा पेंस डी लियोन, ठीक है, वेनेसा, वेनेसा पोंस डी लियोन ये मैक्सिको की हैं, इन्होंने मिस वर्ल्ड अठारह खिताब जीता है। तो ये दोनों क्वेश्चन आपका आगामी एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए फटाफट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सोलह दिसंबर दो अठारह को badminton world federation world tour final tournament किसने जीता है?
दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पीवी सिंधु, ऑप्शन बी। ठीक है, देखिए दोस्तों पीवी सिंधु ने, इन्होंने badminton world federation world tour का फाइनल टूर्नामेंट जीता है। और आपको बता दें कि दोस्तों यह वर्ल्ड टूर फाइनल स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय हैं। उन्होंने फाइनल मैच में किसको हराया है? नोजोमी ओकुहारा को हराया। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। अगला क्वेश्चन है हमारा, हॉकी विश्व कप दो अठारह खिताब किस देश ने जीता है? दोस्तों हॉकी वर्ल्ड कप दो अठारह खिताब जीत लिया है बेल्जियम ने, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, सोलह दिसंबर को भुवनेश्वर में हॉकी वर्ल्ड कप खिताब जीत लिया बेल्जियम ने। उन्होंने दोस्तों पुरुषों के हॉकी विश्व कप के फाइनल में नीदरलैंड को शूट आउट में हराया। ठीक, किसको हराया? नीदरलैंड को। ठीक है, हॉकी विश्व कप दो अठारह दोस्तों अट्ठाईस नवंबर से सोलह दिसंबर तक भारत के भुवनेश्वर में आयोजित किया गया था। ठीक है, ओडिशा की राजधानी भुवनेश्वर में। और 2014 का हॉकी विश्व कप किसने जीता था? ये जीता था ऑस्ट्रेलिया ने। तो आपको लेटेस्ट याद रखना है, हॉकी विश्व कप दो अठारह खिताब किस देश ने जीत लिया है? बेल्जियम ने जीत लिया। ठीक है, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है हमारा दोस्तों, हाल ही में अरुण भादुरी का निधन हो गया, वह एक प्रसिद्ध थे, जिसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गायक थे वो। ठीक है, प्रसिद्ध शास्त्रीय गायक पंडित अरुण भादुड़ी का निधन हो गया है। और आपको बता दें पंडित भादुड़ी को बंगाली गानों भजनों का विशेषज्ञ माना जाता है। ठीक है दोस्तों, उन्हें 2014 में बंग विभूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, 25 टेस्ट शतक बनाने वाले दूसरे सबसे तेज बल्लेबाज कौन बने हैं? दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए विराट कोहली। ठीक है, सबसे तेज पच्चीस पच्चीस टेस्ट शतक बनाने वाले सबसे दूसरे तेज सबसे बल्लेबाज बन गए हैं। उन्होंने 16 दिसंबर को भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच जो है पर्थ टेस्ट के तीसरे दिन 127 पारी में उपलब्धि हासिल की है। इसमें दोस्तों सचिन तेंदुलकर तीसरे स्थान पर है क्योंकि उन्होंने 130 पारियों में उपलब्धि हासिल की थी। और आपको बता दें डॉन ब्रैडमैन 25 टेस्ट शतक लगाने के लिए केवल अड़सठ पारियां खेली थी। ठीक है, तो 25 टेस्ट शतक बनाने वाले दूसरे सबसे तेज बल्लेबाज कौन बन गए? अपने कप्तान विराट कोहली। हमारा अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस देश को 1.4 बिलियन डॉलर वित्तीय सहायता की घोषणा की है? देखिए दोस्तों मालदीव को, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। देखिए प्रधानमंत्री मोदी जी ने 17 दिसंबर को मालदीव को 1.4 बिलियन डॉलर की वित्तीय सहायता घोषणा की है। दोनों देशों जो है दोस्तों वीजा सुविधा सहित चार समझौतों पर हस्ताक्षर किए हैं। ठीक है, ये आपको याद रखना है। आपको बता दें कि दोनों देशों ने हिंद महासागर क्षेत्र में सुरक्षा सहयोग को गहन बनाने के लिए अनुशासन दिया है। ठीक है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और मालदीव के राष्ट्रपति इब्राहिम मोहम्मद सोलिह के साथ व्यापक बातचीत भी की गई है। तो ये मालदीव इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। हाल ही में किसने French knight of the national order of merit से सम्मानित किया गया है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अशोक अमृतराज को, ऑप्शन बी। ठीक है, अशोक अमृतराज। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय टेनिस फेडरेशन द्वारा निम्नलिखित में से किसे दो अठारह का आईटीएफ वर्ल्ड चैंपियन के रूप में नामित किया गया है?
दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा नोवाक जोकोविच, ऑप्शन डी करेक्ट है। देखिए दोस्तों, नोवाक जोकोविच और सिमोना हालेप को वैश्विक टेनिस के शासी निकाय द्वारा दो हज़ार अठारह का आईटीएफ वर्ल्ड चैंपियन के रूप में नामित किया गया था। ठीक है, जोकोविच ने छठी बार अंतर्राष्ट्रीय टेनिस संघ का सम्मान प्राप्त किया है, छठी बार इसको इनको मिला है। दोस्तों, आपको बता दें कि पहली बार जब रोमानिया के शीर्ष रैंक वाली हेलेप को 2018 में आईटीएफ वर्ल्ड चैंपियन के लिए नामित किया गया था। तो ये आपको याद रखना है। अंतर्राष्ट्रीय टेनिस फेडरेशन द्वारा निम्नलिखित में से किसे 2018 का आईटीएफ वर्ल्ड चैंपियन के रूप में नामित किया गया? नोवाक जोकोविच, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अब देख लेते हैं दोस्तों लास्ट वीडियो का आंसर। मैंने क्वेश्चन पूछा था साहित्य के प्रति उत्कृष्ट योगदान के लिए किसे ज्ञानपीठ अवार्ड दो हज़ार सम्मानित किया गया। करेक्ट आंसर था इसका ऑप्शन सी अमिताभ घोष को। सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था और काफ़ी डिटेल में लिखा था, क्योंकि आप लोग रेगुलर वीडियोस देखते हैं दोस्तों मॉर्निंग में। ठीक है, और देख लेते हैं हम दोस्तों आज का सवाल क्या, आज का क्वेश्चन है, हाल ही में भारत का पहला रेलवे विश्वविद्यालय कहाँ शुरू हुआ है? रेलवे यूनिवर्सिटी। यदि आपने कल की वीडियो देखी हो तो आपको पता होगा। तो प्लीज़ आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लोग कमेंट किया करें दोस्तों, बहुत कम लोग कमेंट करते हैं और काफ़ी डिटेल डिटेल में भी लिखा करें आप लोग। ठीक है, और दोस्तों डेली आप मॉर्निंग में पंद्रह मिनट का समय निकाल कर मॉर्निंग में पाँच बजे करंट अफेयर्स वीडियो जरूर देखा करें, आपके आगामी एग्जाम्स के लिए बहुत हेल्पफुल रहता है। ठीक है, और ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। दोस्तों आपके प्यार और सपोर्ट की ज़रूरत रहती है तो प्लीज़ कमेंट करके हमारा हौसला जरूर बढ़ाया करें। इस वीडियो को लाइक जरूर किया करें, इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दें जो भी आपके फ्रेंड्स तैयारी कर रहे हैं। चैनल को Subscribe जरूर कर लें। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।